Hello guys, welcome to thecodingshef। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं what is ViewBinding और how we can make a recyclerview with the help of view binding, right. So finally मैं वीडियो लेकर आ चुका हूं आप लोगों के लिए। आप लोग काफ़ी सारे कमेंट्स है कि सर ViewBinding के ऊपर एक वीडियो बनाइए और RecyclerView हम कैसे बना सकते हैं with the help of ViewBinding। तो चलिए बिना देरी के फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो यार ViewBinding को समझने से पहले सबसे पहले आपको समझना होगा कि आपको ViewBinding की ज़रूरत क्या पड़ी, क्या प्रॉब्लम थी कि जो आपको ViewBinding यूज़ करना पड़ रहा है, राइट। तो यार देखो, अभी तक आप ऐप्स बना रहे थे और ऐप्स के अंदर आपकी एक्टिविटी और फ्रैगमेंट होती थी। एक्टिविटी और फ्रैगमेंट के ऊपर आप अपने व्यूज़ को बनाते थे, काफ़ी सारे आप व्यूज़ बनाते थे, like button, image view, text view, spinner, काफ़ी सारे व्यूज़ आप बना देते थे, ठीक है। तो अब प्रॉब्लम ये आती थी कि जब आपको उन व्यूज़ को टाइपकास्ट करना होता था अपनी एक्टिविटी के अंदर, तो आपको उतनी ही बार फाइंड व्यू बाय आईडी लिखना होता था, ठीक है। और एक हेडेक का काम हो जाता था कि यार इतने सारे व्यूज़ बना लिए, अब इनके लिए फाइंड व्यू बाय आईडी को हम लिखें, ठीक है। तो यार इस प्रॉब्लम को ओवरकम करने के लिए हमारे पास कॉन्सेप्ट आता है ViewBinding का, ठीक है। और कुछ चीज़ें और होती हैं कि जैसे टाइप सेफ्टी और null safety. So type safety and null safety क्या होती है, सो ये हम एक अलग वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में मैं ये डिस्कस नहीं करूँगा, वरना यार ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी। अभी बस आप सिर्फ इतना याद रख लीजिए कि हम इस ऐप के अंदर ViewBinding को कैसे यूज़ करेंगे, वो मैं आपको यहाँ पर समझाने वाला हूँ। So what is ViewBinding? So basically ViewBinding is a feature that allows you to more easily write code that interacts with views. मतलब गाइज ये है कि जो भी आपके व्यूज़ होते हैं, आप उन व्यूज़ को अपनी एक्टिविटी या फिर फ्रेगमेंट से डायरेक्टली अटैच कर सकते हैं बिना किसी फाइंड व्यू बाय आईडी का यूज़ करें, ठीक है। आराम से एक्सेस कर सकते हैं, आपको फाइंड व्यू बाय आईडी लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर ये चीज़ है कि जब भी आप ViewBinding के फीचर को इनेबल कर लेते हैं अपने एंड्रॉयड ऐप के अंदर, तो वो क्या करता है कि जितने भी आपके ऐप में एक्सएमएल फाइल्स होती हैं, उन सारे एक्सएमएल फाइल्स के कॉरस्पॉन्डिंग आपकी एक बाइंडिंग क्लास को जनरेट कर देता है, ठीक है। और फिर उस बाइंडिंग क्लास के ऑब्जेक्ट से आप अपने व्यूज़ की आईडी के बेस पर उन सारे व्यूज़ को एक्सेस कर सकते हैं अपनी एक्टिविटी या फिर फ्रेगमेंट के अंदर। आपको फाइंड व्यू बाय आईडी लिखने की ज़रूरत नहीं है। और अब हम यहाँ पर देखेंगे कि हम ViewBinding को इनेबल कैसे कर लेते हैं। तो हमें यहाँ पर बिल्ड डॉट ग्रेडल फाइल के अंदर बिल्ड फीचर्स को लिखकर और ViewBinding इनेबल करना होगा। इनेबल इस तरह से हो जाएगी। और अगर आपको चाहिए कि आप किसी लेआउट फाइल के लिए ViewBinding को इनेबल नहीं करना चाहते, तो आप उसके लिए लिख सकते हैं ViewBinding इग्नोर ट्रू। तो क्या होगा कि इस फाइल के लिए आपकी बाइंडिंग क्लास जनरेट नहीं होगी, ठीक है, ओके। और गाइज अब यहाँ पर यह है कि आप अपनी बाइंडिंग क्लास को अटैच कैसे करोगे अपनी एक्टिविटी से, तो उसके लिए यहाँ पर ये कुछ कोड बताया गया है, ठीक। और यहाँ पर ये चीज़ है कि जो भी आपकी क्लास होगी, सपोज that आपकी क्लास क्या है, रिजल्ट प्रोफाइल, ठीक है। तो यहाँ पर आपकी बाइंडिंग क्लास का नेम क्या होगा, result profile binding. Is that clear?
ठीक है। तो अब हम डायरेक्टली अपने ऐप पर चलते हैं, ज़्यादा मैं थ्योरेटिकली डिस्कस नहीं करूँगा, फटाफट से देख लेते हैं हम कैसे बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने एक प्रोजेक्ट क्रिएट किया हुआ है Recyclerview ViewBinding के नेम से। सो Recyclerview गाइस हमारा कुछ इस तरह से दिखेगा जो हम बनाने वाले हैं with the help of view binding. Okay, तो चलिए फटाफट से कोड को स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक प्रोजेक्ट क्रिएट किया हुआ है और यहाँ पर ये कुछ फाइल्स हैं लाइक एक्टिविटी मेन जो कि एक एक्सएमएल फाइल है, किसके कॉरस्पॉन्डिंग, मैंने एक्टिविटी के कॉरस्पॉन्डिंग इसमें मैंने एक अपना Recyclerview बनाया हुआ है। मैं यहाँ पर डिज़ाइनिंग पार्ट पर ज़्यादा फोकस नहीं करूँगा, पहले से मैंने लेआउट फाइल को तैयार करके रखा हुआ है, मैं आपको मेन काम यहाँ पर समझाऊंगा, ठीक है। सो यहाँ पर हमने Recyclerview को बनाया हुआ है, इसके अंदर मैंने एक आ, इसकी आईडी दी हुई है Recyclerview, ओके, और मैंने इसके कॉरस्पॉन्डिंग एक रो आइटम फाइल बनाई हुई है जिसका नाम मैंने रखा है कंपनी आइटम, और ये एक कांस्टेंट लेआउट के अंदर एक टेक्स्ट व्यू बनाया है सिर्फ मैंने, ठीक। और इस कांस्टेंट लेआउट के अंदर मैं बैकग्राउंड में एक व्यूज़ को सेट कर रहा हूँ, like B G sorry back underscore B G, ठीक है। सो चिंता मत करें, जितना भी कोड है ये आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, वहाँ से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो अब बात गाइज ये आती है कि हम बाइंडिंग को इनेबल कैसे करेंगे। तो सबसे पहले हम चलेंगे बिल्ड डॉट ग्रेडल में और यहाँ पर हम जाकर लिखेंगे, पहले मैं आपको बता देता हूँ लिखना आपको कहाँ पर है। आपको लिखना है यहाँ पर एंड्रॉयड टैग जो है या फिर एंड्रॉयड ब्लॉक जो है, इसमें लिखना है क्या, build feature, build features. Make sure guys ये आपका कैमल केस में हो, ओके। और यहाँ पर मैं लिखूँगा ViewBinding, ViewBinding और ट्रू, ओके, ठीक है। और यहाँ पर से मैं सिंक कर दूंगा, ठीक है। सो बाइंडिंग हमारी इनेबल हो चुकी है और हम देख लेते हैं कि हमारी बाइंडिंग इनेबल हुई है या नहीं हुई है। तो अभी हमारे पास दो आइटम है, तो दो आइटम के लिए मैं यहाँ पर नेम लिख के देखता हूँ। लाइक अगर मैं लिखता हूँ एक्टिविटी मेन के लिए, तो यहाँ पर मैं लिखूँगा एक्टिविटी मेन बाइंडिंग, ओके। तो हमारा इस क्लास के लिए बाइंडिंग फाइल जनरेट हो चुकी है। और अगर मैं ये लिखता हूँ क्या कंपनी आइटम, अभी ये यहाँ पर नहीं दिखा रहा है, मैं ट्राई करता हूँ, company item binding, okay. So यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारी कंपनी आइटम के लिए भी एक बाइंडिंग क्लास जनरेट हो चुकी है। तो अभी मैं इसे कट कर दूंगा यहाँ से, ठीक है, ये इंपोर्ट भी हटा दूंगा, ओके। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, यहाँ से सेट कंटेंट व्यू को हटाऊंगा और जो मेरी ये बाइंडिंग क्लास जनरेट हुई है उसको मुझे यहाँ पर इन्फ्लेट करना होगा अपनी एक्टिविटी के ऊपर, जिससे क्या होगा कि जो भी हमारा लेआउट फाइल है वो हमारी इस एक्टिविटी से अटैच हो जाएगी। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर लिखूँगा एक्टिविटी मेन बाइंडिंग। गाइस ध्यान रखें ये नेम कन्वेंशन ये होगा, लाइक जो भी हमारी एक्टिविटी का नेम है उसके बाद में बाइंडिंग लग जाएगा। और मैं यहाँ पर रेफरेंस वेरिएबल दूंगा बाइंडिंग, और सिंपली यहाँ पर मैं क्या करूँगा।
यहाँ पर बाइंडिंग इक्वल टू और यहाँ पर activity main dot binding dot inflate और फिर यहाँ पर गेट लेआउट इन्फ्लेटर सिंपल, और फिर यहाँ पर सेट कंटेंट व्यू और यहाँ पर binding dot get root. Get root का मतलब क्या है कि जो भी बाइंडिंग क्लास के कॉरस्पॉन्डिंग जो रूट लेआउट है उसको ये अटैच कर देगा। ठीक है गाइज, इतना काम हो गया। अब गाइज आपको फाइंड बाय आईडी को लिखने की ज़रूरत नहीं है अगर आपको इस लेआउट के व्यूज़ को एक्सेस करना है। ठीक है, तो इस लेआउट में हमारे कौन कौन से व्यूज़ थे? इस लेआउट में हमारे व्यूज़ था सिर्फ एक RecyclerView. तो अभी आप देखिएगा यहाँ पर जादू मैजिक। ठीक है, मैं लिखता हूँ यहाँ पर लेट्स से बाइंडिंग, और आप जैसे मैं लिखूंगा यहाँ पर बाइंडिंग तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बाइंडिंग डॉट लिखते ही जितने भी व्यूज़ मेरे उस लेआउट फाइल के अंदर होंगे तो उनकी आईडी मुझे यहाँ पर शो हो जाएगी। ठीक, तो यहाँ पर बाइंडिंग डॉट Recyclerview इस तरह से मैं यहाँ पर यूज़ कर सकता हूँ बाइंडिंग की हेल्प से अपने सारे व्यूज़ को। ठीक है, ओके, सो अभी मैं यहाँ पर कट कर दूंगा क्योंकि अभी मैं इसको RecyclerView को अटैच नहीं कर रहा हूँ। सबसे पहले मैं क्या करूँगा, यहाँ पर एक डेटा सेट तैयार कर लूँगा। मैं यहाँ पर ये प्रोजेक्ट लिख देता हूँ कंप्लीट, और ठीक है, तो यहाँ पर डेटा सेट तैयार कर लूँगा क्या, इनिट डेटा, कि जो हमारे RecyclerView के अंदर शो होगा। तो इनिट डेटा में यहाँ पर एक मेथड क्रिएट कर लूँगा। ओके, और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक लिस्ट बना लूँगा जिसका जेनरिक टाइप होगा स्ट्रिंग, जिसमें हमारे सारी कंपनीज़ के नेम होंगे। सो मैं यहाँ पर लिखूँगा कंपनी लिस्ट। ठीक है, और अब मैं सिंपली क्या कर लूँगा, इनिशियलाइज कर लूँगा इस कंपनी लिस्ट को। Company list equal to new array list. Okay fine, और अब इसके अंदर मैं डेटा को ऐड कर दूंगा। किस तरह से, कंपनी लिस्ट डॉट ऐड, और सिंपली यहाँ पर लाइक इस तरह से। ओके फाइन, यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने डेटा को ऐड कर दिया है। ठीक है, तो ये मेरा डेटा ऐड हो चुका है इनिट डेटा से। अब मैं क्या करूँगा, एक एडेप्टर तैयार करूँगा कि जिसकी हेल्प से मैं डेटा को अटैच करूँगा अपने RecyclerView में। सो यहाँ पर राइट क्लिक करूँगा ऊपर और न्यू जावा क्लास, मैं नेम दूंगा इसका कंपनी एडेप्टर। ओके फाइन, ठीक है, और मैं यहाँ पर एक्सटेंड कर लूँगा RecyclerView क्लास से, RecyclerView डॉट एडेप्टर। ठीक है, और फिर यहाँ पर मैं पास कर दूंगा company adapter dot view holder. View holder में एक मेथड बनाऊंगा यहाँ पर, इसलिए मैं यहाँ पर व्यू होल्डर पास करूँगा। आप कुछ भी नेम दे सकते हैं, ज़रूरी नहीं आप व्यू होल्डर। अगर आपने मेरी RecyclerView वाली प्लेलिस्ट को फॉलो किया है तो आपको पता होगा। इंप्लीमेंट मेथड्स, सॉरी मैं आपको बता देता हूँ, जैसे हम इस पर ऑल्ट एंटर क्लिक करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर हमें देगा इंप्लीमेंट मेथड्स और यहाँ पर कंट्रोल ए ओके। ठीक है, फिर यहाँ पर व्यू होल्डर पर क्लिक करेंगे, ऑल्ट एंटर, ठीक है, और फिर दोबारा से ऊपर जाएंगे और फिर यहाँ पर हम क्या करेंगे, ऑल्ट एंटर, ठीक है। फिर हम नीचे आएंगे, यहाँ पर एरर शो कर रहा है तो यहाँ पर ऑल्ट एंटर पास करेंगे, ठीक, बिल्कुल। अब सबसे पहले हम अपने लेआउट को अटैच कर लेते हैं। यहाँ पर जो हमारा कौन सा लेआउट था, कंपनी आइटम। सो इस लेआउट के कॉरस्पॉन्डिंग एक फ़ाइल बनी होगी, बाइंडिंग फाइल, या हम कह सकते हैं बाइंडिंग क्लास, तो जिसका नेम होगा company binding item binding. Company item binding binding equal to और company item binding dot inflate और फिर यहाँ पर लेआउट इन्फ्लेटर डॉट फ्रॉम और यहाँ पर पेरेंट मैं पास कर दूंगा, फिर यहाँ से पेरेंट से एक कॉन्टेक्स्ट को निकाल लूँगा, राइट। मैं फुल कर देता हूँ, full screen, parent dot get context और फिर यहाँ पर मैं पास करूँगा पेरेंट और यहाँ पर सेट अटैच, यहाँ पर मैं कर दूँगा फॉल्स, ठीक है। और फाइनली मैं यहाँ पर क्या करूँगा, यहाँ पर न्यू और व्यू होल्डर के अंदर जो व्यू होल्डर का हमारा ऑब्जेक्ट होगा उसमें बाइंडिंग ऑब्जेक्ट को मैं पास कर दूंगा। तो इस तरह से हम अपने व्यूज़ को एक्सेस कर सकते हैं नीचे व्यू होल्डर मेथड के अंदर, क्योंकि गाइस हमने बाइंडिंग का यूज़ किया है तो बाइंडिंग की हेल्प से हम अपनी व्यूज़ को एक्सेस करेंगे, तो यहाँ पर बाइंडिंग ऑब्जेक्ट पास करना ज़रूरी था, इसलिए हम यहाँ पर बाइंडिंग पास किया। अभी यहाँ पर एरर आ रही है, एरर क्या है कि required type view but we provided company item binding. Guys देखो यहाँ पर ये कह रहा है कि यहाँ पर व्यू होल्डर को व्यू चाहिए, लेकिन आप इसे बाइंडिंग ऑब्जेक्ट प्रोवाइड कर रहे हो, ठीक। तो उसके लिए यहाँ पर सॉल्यूशन क्या है कि नीचे जो यहाँ पर व्यू है इसको हम हटा देंगे और यहाँ पर बाइंडिंग पास कर देंगे, इस तरह से हो जाएगा। और अभी हम यहाँ पर क्या पास कर देंगे, company item binding dot get root, simple. So अभी आप यहाँ पर देखेंगे कि आपका एरर ऊपर से जा चुका है, ओके। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, इसके एक रेफरेंस वेरिएबल क्रिएट कर लूँगा कंपनी आइटम बाइंडिंग का। यहाँ पर मैं लिख दूँगा बाइंडिंग और इसको इनिशियलाइज करा दूंगा binding equal to company item binding, ठीक है, ओके। अब गाइज आप क्या कर सकते हैं कि जो भी आपके लाइक व्यूज़ थे कंपनी आइटम क्लास के अंदर, जो आपका रो आइटम था उसमें जितने व्यूज़ थे, लाइक हमारे एक ही व्यूज़ था उसमें, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कंपनी आइटम के अंदर एक मेरा स्ट्रिंग था, लाइक कंपनी नेम था जिसका नेम, ठीक है। ये मैंने एक लेआउट फाइल बनाई हुई थी। तो यहाँ पर मैं अडेप्टर में चलता हूँ, इसको मैं एक्सेस कर सकता हूँ with the help of binding object. Let's say अगर मैं करता हूँ यहाँ पर बाइंडिंग डॉट कंपनी नेम, मैं यहाँ पर इजीली एक्सेस कर सकता हूँ और डायरेक्टली यहाँ पर बाइंड कर सकता हूँ, ठीक है। लेकिन पहले हम क्या काम करते थे, जब हम नॉर्मल RecyclerView बनाते थे तो हम जितना भी बाइंडिंग का काम होता था वो हम ऑन बाइंड व्यू होल्डर में करते थे, ठीक है। तो हम यहाँ पर काम कर सकते हैं लाइक होल्डर डॉट क्या बाइंडिंग, क्योंकि बाइंडिंग ऑब्जेक्ट बाइंडिंग और डॉट कंपनी नेम, और फिर यहाँ पर हम कर देंगे सेट टेक्स्ट, और फिर हम इसमें टेक्स्ट को सेट कर देंगे। तो अभी हमारे पास टेक्स्ट के लिए डेटा नहीं है, सो उसके लिए हम एक यहाँ पर पहले लिस्ट बनाएंगे कि जो हमारी लिस्ट पास होकर आएगी मेन एक्टिविटी से। सो लिस्ट जिसका जेनरिक टाइप होगा स्ट्रिंग, और नेम मैं यहाँ पर दूंगा उसका लिस्ट ही दे दूंगा खाली। ओके, और मैं यहाँ पर एक कंस्ट्रक्टर क्रिएट कर लूँगा कंपनी अडेप्टर का। तो मैं यहाँ पर करूँगा ऑल्ट इंसर्ट कंस्ट्रक्टर, ठीक है, इतना काम हो चुका हमारा, फाइन। और फाइनली मैं क्या करूँगा, लिस्ट हमारे पास आ जाएगी, so list dot get position, ठीक है। आप इस तरह से काम कर सकते हैं, या फिर आप एक तरीका ये भी है कि आप ज़्यादा कोड बाइंड मेथड में ना लिखें। तो मैं यहाँ पर करूँगा एक मेथड बना लूँगा होल्डर डॉट सेट डेटा, ठीक है, ये एक अच्छी अप्रोच मैं समझता हूँ, ठीक है। और सेट डेटा पर मैं ऑल्ट इंटर करूँगा तो यहाँ पर ये व्यू होल्डर है, मेरा एक मेथड क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर मुझे कुछ पैरामीटर पास करने होंगे, लाइक क्या पास करना होगा, यहाँ पर मैं पास करूँगा लिस्ट डॉट गेट पोजीशन, यहाँ से डेटा पास हो जाएगा। मैं ऑल्ट एंटर करूँगा तो यहाँ पर add string as first parameter to method set data, so enter कर दूंगा तो यहाँ पर नीचे आप देखेंगे कि मेरा एक पैरामीटर यहाँ पर आ गया स्ट्रिंग का। ओके, और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, बाइंडिंग डॉट, तो इस तरह से हमारा ये डेटा बाइंड हो चुका है हमारे कंपनी नेम के ऊपर, ठीक है। तो अडेप्टर हमारा कंप्लीट तैयार हो चुका है, आप देख सकते हैं इस तरह से, ठीक है। सो अब हम चलते हैं अपनी मेन एक्टिविटी में, और अब यहाँ पर हम RecyclerView में अडेप्टर को सेट करेंगे। सो सबसे पहले लिखेंगे binding dot recycler view dot set adapter, और यहाँ पर मैं अडेप्टर का एक ऑब्जेक्ट बना लूँगा, न्यू कंपनी अडेप्टर। तो यार इसका नेम ये मिसस्पेल हो रहा है, मैं इसे रिफ्रैक्टर कर दूँगा, न्यू यहाँ पर रिफ्रैक्टर और रीनेम। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा कंपनी, ये हटा दूंगा यहाँ से, और रिफ्रैक्टर, तो ये ऑटोमेटिकली रिफ्रैक्टर हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर न्यू कंपनी अडेप्टर, और यहाँ पर मुझे क्या पास करना है, कंपनी लिस्ट, सिंपल। तो इस तरह से हमारा RecyclerView तैयार हो चुका है। अब गाइस यहाँ पर आपने एक चीज़ नोटिस की कि अगर हम बाइंडिंग का यूज़ ना करें तो आपको क्या करना होता कि आपको एक पहले RecyclerView का रेफरेंस वेरिएबल बनाना होता, then find view by ID use करके उसके टाइप कास्ट करना होता, देन फिर आपको सेट लेआउट मैनेजर और फिर आपको फिर सेट अडेप्टर, काफ़ी सारी चीज़ें करनी होती। लेकिन बाइंडिंग की हेल्प से सारा काम एक लाइन में हो गया है, ठीक है। अब यहाँ पर आप में से काफ़ी सारे लोगों के माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर सेट लेआउट मैनेजर कहाँ पर किया हमने। तो यार देखो, ये एक्टिविटी थी, सॉरी ये आई हाँ एक्टिविटी थी, तो RecyclerView जहाँ हमने बनाया इसके अंदर हमने एक टैग यूज़ किया लेआउट मैनेजर, और यहाँ पर हमने डिफाइन किया Android X widget dot linear layout manager, right. तो ऑटोमेटिकली linear, linear layout manager में सेट कर देगा, ठीक है। तो अब ऐप को रन करके देखते हैं।
सो गाइस आई होप आपकी समझ में आया होगा कि ViewBinding क्या होती है और कैसे हम ViewBinding को इनेबल करते हैं और ViewBinding का हेल्प से हम RecyclerView को कैसे बना सकते हैं, राइट। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।